Hello everyone, judicial law classes में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे प्रशासनिक कानून के स्रोत कौन-कौन से हैं, और आपको मैं ये भी बता दूं कि आज से हम लोग LLB, LLB जो 3rd year है उसका जो पेपर है Administrative law, और इसमें प्लस आपका आरटीआई एक्ट भी आ जाता है, वो वीडियो आज से हम कवर करने जा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज की इस वीडियो हम देखेंगे Sources of Administrative law। उससे पहले आप लोगों के लिए एक स्पेशल अनाउंसमेंट है कि जो भी स्टूडेंट्स ये जो आपको यूट्यूब पे वीडियो मिलती हैं वो यूट्यूब वीडियो के पर्सपेक्टिव से मिलती हैं। अगर आपके किसी भी प्रकार के कोई डाउट रहते हैं तो आप उनको किस तरह से क्लियर करेंगे, तो वो आपके लिए मैं आपको ऑनलाइन जो लाइव क्लासेज रहेंगी वो भी आपके लिए अवेलेबल हैं। अगर आप मुझसे ऑनलाइन लाइव क्लासेज लेना चाहते हैं तो वो भी आप ले सकते हैं, जो कि आपकी LLB first year, second year और 3rd year तीनों क्लासेज के अवेलेबल है, और LLM वाले स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स के लिए भी ये क्लासेज अवेलेबल हैं। आप मुझसे, मेरा जो कॉन्टैक्ट नंबर है 8506841814, मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और आगे ज़्यादा इंक्वायरी के लिए, क्योंकि Online Classes में आपसे मैं डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकूंगा और आपके जो डायरेक्ट डाउट हैं उनको क्लियर किया जा सकेगा। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो सबसे पहले ये देखिए, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं Online Classes के लिए। तो प्रशासनिक कानून के हम स्रोत यहाँ पर देख लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले जो महत्वपूर्ण स्रोत इसमें आता है वो है संविधान यानी कॉन्स्टिट्यूशन। तो कॉन्स्टिट्यूशन प्रशासनिक कानून यानी हम ये कह सकते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव का सबसे महत्वपूर्ण सोर्स माना जाता है। संविधान के जरिए ही सभी एडमिनिस्ट्रेटिव जो कार्य हैं उनको संचालित किया जाता है। हम ये कह सकते हैं कि प्रशासनिक कानूनों को संविधान के अंतर्गत ही कार्य करने के लिए बाध्य किया जाता है। इसका हम एक उदाहरण देख लेते हैं कि संविधान के अनुच्छेद 312 के तहत भारतीय प्रशासनिक सेवा यानी आईएएस का गठन किया गया है, जो कि इस अनुच्छेद के अंतर्गत जो सरकारी नीतियां हैं उनको लागू करके काम करती है। यानी हम कह सकते हैं कि ये भारतीय प्रशासनिक जो सेवा है एक तरह से एक एडमिनिस्ट्रेटिव है, वो संविधान के अंतर्गत कार्य करता है। तो संविधान इसका स्रोत हो गया। आगे चलते हैं, जबकि दूसरा स्रोत यानी सोर्स है विधायिका द्वारा बनाए गए कानून, यानी केंद्र सरकार द्वारा संसद के थ्रू और राज्य सरकार द्वारा।
जो भी कानून बनाए जाते हैं और वो कानून इंप्लीमेंट होते हैं कहाँ पर? अलग अलग संस्थानों पर। हम जो संस्थान है वो एक एडमिनिस्ट्रेट एडमिनिस्ट्रेशन का ही रूप होते हैं, प्रशासन का ही रूप होते हैं। तो वो जो विधायिका द्वारा बनाए गए कानून भी एक तरह से प्रशासनिक कानून के स्रोत माने जाते हैं। इसका हम एक उदाहरण देख लेते हैं कि सूचना का अधिकार आरटीआई एक्ट 2005 नागरिकों को सरकारी दस्तावेज़ तक पहुँचने की अनुमति देता है। ये यहाँ पर बड़ा महत्वपूर्ण है कि यहाँ पर विधायिका द्वारा आरटीआई एक्ट बना दिया गया। आरटीआई एक्ट क्या है? सभी प्रशासनिक सेवाओं कार्यों पर लागू होता है। अगर कोई भी नागरिक किसी भी प्रकार की सूचना प्राप्त करना चाहता है तो उस प्रशासन को या उस प्रशासनिक जो भी बॉडी है उसको वह सूचना उपलब्ध करानी होगी। आगे बढ़ते हैं। तीसरा पॉइंट है विनिमय या रेगुलेशंस। अब ये जो टर्म है, आशा करता हूँ कि आप इन टर्मों से अच्छी तरीके से वाकिफ हों कि रेगुलेशंस क्या होते हैं। किसी प्रकार की कोई कार्य प्रणाली के लिए जो दिशा निर्देश बनाए जाते हैं उन्हें हम रेगुलेशन कह सकते हैं। इसको एक उदाहरण के ज़रिए समझ लेते हैं। मान के चलिए भारतीय रिज़र्व बैंक। अब भारतीय रिज़र्व बैंक क्या है? एक एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग है या हम ये कह सकते हैं सरकारी संस्थान है, प्रशासनिक कार्य इसमें होते हैं। तो ये एक रेगुलेशन जारी कर सकती है जिसके द्वारा बैंकिंग नियम जो बैंकिंग उद्योगों को नियंत्रित करते हैं या कि बाकी सारी जितनी बैंक हैं, आरबीआई क्या है, कुछ ऐसे रेगुलेशंस बना सकती है। इसके नीचे जो बैंक है हम कह सकते हैं स्टेट बैंक, ठीक है, बड़ौदा बैंक, केनरा बैंक, तो ऐसे बाकी जितने सभी बैंक हैं उनके लिए ये रेगुलेशंस बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि ये जितनी सारी बैंकें हैं यानी प्रशासनिक कार्य कर रहे हैं तो इनके लिए रेगुलेशंस क्या हो गए, एक स्रोत का रूप हो गए। चौथा है अपना न्यायिक निर्णय। तो किसी भी कोर्ट द्वारा, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट द्वारा कोई भी अगर निर्णय दिया जाता है तो वो निर्णय किसी भी प्रशासन को कार्य करने के लिए बाध्य करता है कि आपको किस तरह से कितनी हद तक कोई कार्य करना है। तो न्यायिक निर्णय भी एक प्रशासनिक कानून का सोर्स, बहुत अच्छा सोर्स माना जाता है। इसको हम एक उदाहरण के ज़रिए समझ लेते हैं कि यह एक विनीत नारायण बनाम भारत सरकार उन्नीस सौ का मामला है। इसमें जो सुप्रीम कोर्ट है उसने जो केंद्रीय जाँच ब्यूरो है, सीबीआई है और अन्य एजेंसियाँ हैं, उनसे ये कहा है कि आपको किसी भी कार्य में स्वायत्तता और कार्य प्रणाली के कार्य प्रणाली जो आपके उसमें महत्वपूर्ण निर्देश उसके लिए दिए कि आपको ये सही तरीके से संचालित करने होंगे। और अदालत ने सुनिश्चित किया कि प्रशासनिक कार्यों में पारदर्शिता व निष्पक्षता होनी चाहिए जिससे लोगों में विश्वास बना रहे और प्रशासनिक कानून को मजबूती मिले। तो हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि ये जो निर्णय सुनाया गया ये प्रशासनिक कानून का एक सोर्स यानी स्रोत के रूप में माना जा सकता है। तो न्यायिक निर्णय भी एक अच्छा सोर्स है।
इसके बाद में है आदेश और अधिसूचनाएं। अब क्या है, समय समय पर कोई भी सरकार हो, राज्य सरकार हो, केंद्र सरकार हो, कुछ ऐसी अधिसूचनाएं या आदेश जारी करते रहते हैं जिनसे जितने भी प्रशासनिक, प्रशासन से संबंधित बॉडीज हैं उनको, उनका पालन करना आवश्यक हो जाता है। जैसे कि केंद्र सरकार द्वारा लॉकडाउन की अधिसूचना जारी करना, तो ये हम कह सकते हैं कि आदेश और अधिसूचना भी प्रशासनिक कानून का एक महत्वपूर्ण सोर्स या स्रोत है। तो आशा करता हूं आपके लिए ये वीडियो महत्वपूर्ण रही हो और आपके लिए हेल्पफुल रहे। इसी प्रकार की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और एक बार और मैं आपसे कहना चाहूंगा कि जो भी स्टूडेंट्स मुझसे online classes doubt clear session करके आप अपने हिसाब से अपने अकॉर्डिंग क्लासेज अगर लेना चाहते हैं तो आप एक बार मुझसे संपर्क जरूर करें। ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है। आशा करता हूं आप वीडियो को शेयर जरूर कर देना और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। Thank you.